Hello everyone, this is sandeep and you are watching SKD All In One. Guys, अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिस ना हो, right. And first of all thank you so very much and love you all guys. आप लोगों के प्यार और आप लोगों की सपोर्ट की वजह से हम 2000 सब्सक्राइबर क्रॉस कर चुके हैं। Thank you so very much again and again and दिल से आप लोगों को प्यार। तो दोस्तों आज बहुत ही स्पेसिफिक टॉपिक पे डिस्कस होने जा रहा है, जैसा कि आप लोगों को बहुत चर्चे में है ये खबर। जैसा कि आपको ऑलरेडी पता है, राम मंदिर का फैसला जो कि आज आना था दस बज के तीस मिनट में, और वो फैसला आ चुका है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। तो उससे पहले मैं कुछ पॉइंट्स रखना चाहूँगा। मैं किसी रिलीजन को लेकर के कोई भी चीज़ें नहीं बोलना चाहता। हम सब भाई हैं, हम सब भाई बहन हैं, हम सब लोग एक हैं, राइट। तो जो जजेस की टीम ने जो डिसीज़न निकाला है वो कुछ सोच समझ के ही निकाला होगा, किसी रिलीजन के पक्ष में वो डिसीज़न नहीं है। उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें सोची होंगी, उसके बाद में ये सारी चीज़ें बताई हैं। तो गाइज़ मैं आप लोगों को बता दूंगा, जो ये मामला है ये करीबन 70 साल पुराना ये मुकदमा चल रहा था। तो इसमें मुस्लिम कहते हैं कि यहाँ 500 साल से मस्जिद थी और हिंदू कहते हैं कि ये राम की जन्मभूमि है, राइट। अब एक्चुअल में सच क्या है ये मुझे भी नहीं पता, ऐसा कहा जाता है। मुस्लिम कहते हैं 500 सालों से यहाँ पे मस्जिद थी और जितने भी हिंदू लोग हैं वो कहते हैं यहाँ पे भगवान राम की जन्मभूमि है। तो एक्चुअली 6 दिसंबर 1992 को बाबरी मस्जिद ढही थी, राइट। और एक नारा दिया गया था, एक धक्का और दो, बाबरी मस्जिद तोड़ दो। तो ये काफ़ी गलत था। मैं इसके मतलब ये जो भी जिस भी आदमी ने नारा दिया और जो भी चीज़ करी, बाबरी मस्जिद ढा दी गई, इस तरीके की जो प्रॉब्लम हुई, ये सारी चीज़ें गलत हुई। ऐसा नहीं होना चाहिए था। जिन भी जो भी लोग इस चीज़ में शामिल थे उन्होंने ये बिल्कुल गलत किया, क्योंकि कभी भी किसी धर्म और किसी रिलीजन के अगेंस्ट नहीं जाना चाहिए। अब जिसकी मान्यता जिस तरीके से है वो उस तरीके से मान्यता करेगा। हिंदू पूजा करते हैं, मंदिर में मूर्ति पूजा करते हैं तो उस तरीके से करेंगे। मुस्लिम जिस तरीके से अपनी इबादत करते हैं वो उस तरीके से करेंगे। सिख जिस तरीके से करते हैं वो उस तरीके से। तो हम किसी रिलीजन को पॉइंट आउट नहीं कर सकते, जिनका जिस तरीके से मानना है वो उसी तरीके से मानेंगे, राइट। एक्चुअली इसका जो विवाद है गाइज वो सदियों पुराना विवाद है, बहुत बड़ा विवाद है और बहुत लंबे समय से चलता हुआ आ रहा है। इसका कोई डिसीज़न नहीं नि-, निकला था। फाइनली ये डिसीज़न निकला, क्योंकि इसकी वजह से लड़ाइयाँ, दंगे, झगड़े, फसाद, बहुत सारी चीज़ें होती थी, जिसका कि फाइनली आज डिसीजन दस बज के तीस मिनट में आ गया। एक्चुअली बात यह है कि मुसलमान कहते हैं कि बाबर ने यहाँ मस्जिद का निर्माण करवाया था, राइट। अब सच क्या है वो तो बाबर ही जाने, राइट। तो हिंदू कहते हैं यहाँ राम भूमि थी और मुस्लिम कहते हैं बाबर ने यहाँ पे मस्जिद का निर्माण करवाया था। तो आज क्या हुआ, दस बज के तीस मिनट में एक बहुत ही अहम फैसला और बहुत बड़ा फैसला आया हुआ है, क्योंकि ये कई सालों से, कई दशकों से ये चीज़ चल रही थी जिसका कि डिसीज़न नहीं आ पा रहा था, कोई भी एक्स वाई जी रीज़न हो सकता है। तो फाइनली आज डिसीज़न आया है।
आ, मोदी जी की सरकार में डिसीज़न आया है, thanks to Modi ji की जो इतने समय से पचड़ा और ये झगड़ा चल रहा था उसका डिसीज़न आपने फाइनली दिया। डिसीज़न किसी के भी फेवर में हो, मैं किसी के भी पक्ष या विपक्ष में कभी भी बात नहीं करूँगा। जिन लोगों ने डिसीज़न निकाला है वो एक बहुत वेल एजुकेटेड और इस फील्ड के मास्टर लोग हैं, उन लोगों ने कुछ सोच समझ के ही ये डिसीज़न निकाला। पांच जजों की टीम थी जिसमें चीफ जस्टिस जो है वो रंजन गोगोई की अध्यक्षता में जो पांच जजों की बैच ने ये फैसला निकाला है, राइट। तो guys they guys are multi talented और उनको इस चीज़ के बारे में इस तरीके के केसेस वो ऑलरेडी डील करते हैं, तो उन लोगों ने कुछ सोच समझ के सारे लोगों ने डिसीज़न लेकर के ही ये सारी चीज़ें बताई हैं। किसी के भी पक्ष विपक्ष में नहीं है फैसला, दोनों को सही डिसीज़न दिया गया है। पूरी की पूरी जो ज़मीन है वो रामलला विराजमान को सौंप दी गई है, राइट। मतलब वहाँ पे जो विवाद चला था वहाँ पे Ram mandir ka निर्माण होगा और तीन मंथ के अंदर अंदर एक ट्रस्ट का निर्माण किया जाएगा और मंदिर का कार्य शुरू कर दिया जाएगा, राइट। तो ये बहुत अच्छी खबर है। ट्रस्ट का काम, ट्रस्ट सौंप दिया जाएगा एक ट्रस्ट को और वही मंदिर का निर्माण करवाएगा, राइट। और हमारे मुस्लिम भाइयों के लिए भी बहुत अच्छी खबर है, Sunni board ko 5 एकड़ ज़मीन कहीं बाहर दी जाएगी, मतलब उस सराउंडिंग से थोड़ा सा बाहर कहीं पाँच एकड़ की ज़मीन दी जाएगी। तो जैसा कि मैं कल सोच ही रहा था, मैं ये नहीं सोच रहा था कि ये फैसला मुस्लिम्स के पक्ष में आए, ये फैसला हिंदू के पक्ष में आए, ये फैसला दोनों लोगों के पक्ष में आए। मेरा मानना ये था, मेरा सोचना ये था और आज वैसा ही हुआ जैसा कि मैं सोच रहा था, राइट। Sunni board को भी पाँच एकड़ ज़मीन कहीं बाहर दे दी जाएगी और जो निर nirmohi akhada था उसको, उसका जो दावा था वो खारिज कर दिया गया है और पांच जजों की सहमति से ये फैसला हुआ है गाइस। बड़े बड़े जिनको लेजेंड कहते हैं हिंदुस्तान के, उन लोगों ने डिसीज़न दिया है, तो आप समझ सकते हैं। तो डिसीज़न जिसके भी पक्ष में आया है, जैसा भी आया है, वो सारी चीज़ें आप लोग कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइएगा आपका क्या कहना है इसमें कि आप किसके फेवर में चाहते थे, आप Ram mandir चाहते थे या बाबरी मस्जिद चाहते थे, या आप हिंदू के पक्ष में चाहते थे या मुस्लिम के पक्ष में चाहते थे, या आप दोनों लोगों के पक्ष में चाहते थे, आप क्या चाहते थे, अपनी राय कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइएगा। जैसा कि मैं आप लोगों को एक बार फिर से ब्रीफ कर दूं, ये जैसा कि मैंने आपको बताया 500 साल से ये मुस्लिम कहते हैं कि यहाँ पे मस्जिद थी और हिंदू कहते हैं कि राम भूमि थी, राइट। अब आप लोग ज़रूर बताइएगा कि अगर कोई नॉलेजेबल पर्सन इस वीडियो को देख रहा है तो वो ज़रूर बताइएगा आपकी इसमें क्या राय है। एक्चुअली आप लोग जब से हम लोग पैदा भी नहीं हुए थे, शायद कई सालों से ये चीज़ें चल रही हैं, बहुत पहले से मैटर चल रहा है, इस मैटर का सल्यूशन निकलना बहुत ज़रूरी था। इस चीज़ को लेकर के बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी अयोध्या के अंदर, हिंदू मुस्लिम के अंदर दंगे हो जाते थे, कोई छोटी छोटी बातों को लेकर के लड़ाइयाँ झगड़े होते थे। तो आज फाइनली डिसीज़न आ गया और शांति बनाए रखें, कोई भी सोशल मीडिया पे कुछ गलत तरीके की चीज़ें ना फैलाएं, किसी धर्म और रिलीजन को पॉइंट आउट ना करें। हम सब भाई हैं, हम सब एक हैं, हम सब हिंदुस्तानी हैं। अल्टीमेटली हम हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, जो भी हैं, अल्टीमेटली वी आर हिंदुस्तानी, राइट। तो बीइंग एन हिंदुस्तानी शांति व्यवस्था बनाए रखें, सब बढ़िया से रहें, अच्छे से रहें। और फैसला जो है वो दोनों के पक्ष में आया है, हिंदुओं के पक्ष में भी है और मुस्लिम्स को भी इसमें 5 एकड़ की ज़मीन देने का गवर्नमेंट ने वादा किया है, राइट। तो आई होप गाइज आप लोगों को चीज़ें क्लियर हुई होंगी। And once again thank you, thank you, thank you so very much, आप लोगों ने इतना प्यार दिया एंड हम लोग 2000 सब्सक्राइबर क्रॉस कर गए। इस साल का टारगेट 5000 सब्सक्राइबर का है। नवंबर का महीना चल रहा है, अगला महीना लास्ट है, तो कीप सपोर्टिंग। मैं आप लोगों के लिए लेटेस्ट अपडेट डायरेक्ट सेलिंग से लेकर के मार्केट में कोई ट्रेंडिंग चीज़ चल रही है उस चीज़ से लेकर के प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग में आपको मल्टीपल चीज़ें अपने चैनल के ऊपर लेकर के आऊँगा। Thank you guys, love you all, जय हिंद, वंदे मातरम।